Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आज हम vegitable soup बनाने जा रहे हैं। इसे बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है और ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है, तो हमें इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। चलिए सूप बनाना स्टार्ट करते हैं। Vegitable soup बनाने के लिए मैंने जहाँ frozen वेजिटेबल ली है। अगर आप फ्रेश वेजिटेबल का बनाना चाहते हैं तो उसी का बना सकते हैं, अगर frozen का बनाना चाहें तो उसका भी काफ़ी अच्छा से बन जाता है। इसे फ्रीज़र से निकाला है तो पाँच मिनट के लिए मैंने इसे छोड़ दिया था बाहर निकाल कर। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसका जो पैकेट का काट कर इसके जो वेजिटेबल्स हैं उसे मैं निकाल लूँगी। एक कैंची की हेल्प से पैकेट को काट लेंगे और उसके वेजिटेबल्स हैं उसे निकाल लेंगे। एक पानी का बाउल लेंगे और सारी वेजिटेबल बाउल में डालेंगे। जो बाउल मैंने ले लिया है, अब सारी सब्ज़ी को निकाल के इसे पाँच मिनट के लिए पानी में डिप करके रखेंगे हम, ताकि जो भी इसमें आइस जमी हुई है अच्छे से पिघल जाए। ये मिक्स वेजिटेबल का पैकेट है। अलग-अलग frozen वेजिटेबल्स भी मिलती हैं। अगर आप अलग-अलग से लेना चाहते हैं तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमें सूप बनाने के लिए वैसे भी mix वेजिटेबल की ज़रूरत होती है, तो मैंने मिक्स वेजिटेबल वाला जो frozen पैकेट है वही लिया है। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब पानी को हम निकाल लेंगे। जिस सब्जी में से पानी हमने निकाल लिए हैं। गैस पे मैंने एक पैन रखा हुआ है, तो सूप बनाना स्टार्ट करेंगे। इसमें थोड़ा सा मैंने बटर डाला है, आप चाहें तो ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बटर से जो सूप का टेस्ट है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए मैंने बटर का यूज़ किया है। अब हम इसमें कटा हुआ प्याज डालेंगे। एक प्याज को मैंने चॉप किया था तो इसमें डाल लिया। आप चाहें तो इसमें अदरक लहसुन अगर डालना चाहें तो डाल सकते हैं, चाहें तो स्किप कर सकते हैं। मैंने जहाँ अदरक लहसुन नहीं डाला है तो सिर्फ प्याज का यूज़ किया है। आप चाहें तो सिर्फ प्याज का यूज़ कर सकते हैं, चाहें तो लहसुन अदरक डाल सकते हैं। टोटली आपके ऊपर है, आपको जैसा भी टेस्ट अच्छा लगता हो। प्याज को ज़्यादा नहीं भूनना है हमें, बस हल्का सा ही इसे भुनेंगे। हल्का सा जब भुन जाए तो जो हमारे वेजिटेबल्स हैं वो इसमें डाल देंगे। ये सारे वेजिटेबल मैंने इसमें डाल दी हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
गैस का फ्लेम मैंने लो टू मीडियम रखा है। अब इसमें पानी ऐड करेंगे। अपनी वेजिटेबल के अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं। जितनी वेजिटेबल ली है उसी के अकॉर्डिंग पानी डालेंगे। अब इसमें नमक ऐड करेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लेंगे। थोड़ा सा मैंने जहाँ काली मिर्च डाली है, काली मिर्च को मैंने कूट कर डाला है। आपके पास काली मिर्च का पाउडर हो तो वो डाल सकते हैं। अब इसे पाँच से सात मिनट के लिए हम पकने देंगे। इसे ढक कर पकाएँगे हम। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब एक मैंने घोल रेडी किया है कॉर्न कॉर्नफ्लोर का। एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लेकर उसमें थोड़ा सा पानी डालकर घोल बनाया था और इसमें डाल लेंगे। इससे जो हमारा सूप है गाढ़ा हो जाएगा। अब इसे चार से पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे हम। ये सूप हमारा बन के बिल्कुल रेडी है। गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देंगे। अभी जो थोड़ा आ, हमें पतला लग रहा है लेकिन जब ये ठंडा हो जाएगा तो काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। कॉर्नफ्लोर हमें ज़्यादा नहीं डालना है, ज़्यादा डालने से सूप ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए सूप हमारा बनके बिल्कुल रेडी है। आपको आज की जो मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा गाइस, और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching.